चिराग पासवान 2024 के लोकसभा चुनाव में अपनी सीट बढ़वाने के लिए भाजपा को अकेले चुनाव लड़ने की चेतावनी देते रह गए, पर भाजपा पर इसका कोई असर नहीं हुआ। उल्टा भाजपा आने वाले लोकसभा चुनाव में कम से कम 32 सीटों पर लड़ने की तैयारी कर रही है। पिछले कई महीनों से या यूं कहे तो पूरे 2023 में ही चिराग पासवान जब भी कहीं रैली करने जाते थे, कोई जनसभा करने जाते थे, तो उनके भाषणों से स्पष्ट इशारा होता था कि चिराग को इस बार लोकसभा चुनाव में ज़्यादा सीटें चाहिए। वो अपने भाषणों के माध्यम से बीजेपी को चेतावनी देते रहते थे। चिराग ने ये तक कह दिया था कि वह बिहार के सभी सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन चिराग पासवान के इन धमकियों का, चेतावनियों का भाजपा पर कोई असर नहीं हो रहा है। बीजेपी एकदम से 2014 वाला जो चुनाव का परिणाम था, 2019 का जो चुनाव का रिजल्ट आया था, उसे पूरे कॉन्फिडेंस में है वो, और भाजपा अपने आप को सबसे ज़्यादा अपने आप पर वो भरोसा कर रही है। भाजपा को पता है कि वो खुद ज़्यादा सीटों पर जब चुनाव लड़ेंगे तभी वो 19 और 14 के परिणामों को दोहरा सकते हैं। बिहार में कुल 40 लोकसभा सीट है, इसमें से 32 सीटों पर भाजपा अकेले चुनाव लड़ना चाहती है, तो मात्र 8 सीट बचते हैं और इन 8 सीटों में भाजपा में भाजपा के जो साथ गठबंधन में 3 से 4 अलग अलग पार्टियां हैं, उनको वो कैसे निपटा रही हैं। इसमें चिराग पासवान की पार्टी लोजपा रामविलास है, चिराग के चाचा पशुपति पारस की पार्टी है, इसके अलावा उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी है और मुकेश सहनी की पार्टी वीआईपी की भी नज़दीकियां बीजेपी से इन दिनों बढ़ रही हैं। तो खुद 32 सीटों पर चुनाव लड़कर बीजेपी मात्र 8 सीटों में चिराग, पशुपति पारस, उपेंद्र कुशवाहा, मुकेश सहनी के इन 4 पार्टियों को कैसे समेटेगी, बीजेपी ये सारा मैनेजमेंट कैसे करेगी, किसको भाजपा निराश करेगी, कौन खुश होगा, विस्तार से इसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। और उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। 2024 लोकसभा चुनाव में मात्र 9 से 10 महीने बचे हुए हैं। सभी पार्टियों ने प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से इसकी तैयारी शुरू कर दी है। कोई एकदम एक्टिव मोड में आ गया है, कोई अंदर ही अंदर इसकी तैयारी में लगा हुआ है। बीजेपी इसी जून से अपने एक्टिविटी को एकदम तेज करने वाली है। बीजेपी अपने 9 साल पूरे होने के नाम पर कार्यक्रम करने वाली है, जहां पर वो 9 साल में अपने जो जो मुख्य काम है सबको गिनवाएगी और लोगों को अपनी सरकार के फायदे बताएगी। और बिहार पर तो भाजपा ने एकदम विशेष नजर बनाया हुआ है। आने वाले लोकसभा चुनाव के हिसाब से भाजपा के प्रायोरिटी प्रायोरिटी लिस्ट में एकदम बिहार है और इसीलिए इस जून के महीने में नरेंद्र मोदी बिहार आने वाले हैं। बिहार आकर वो जबरदस्त रैली करेंगे और बीजेपी अपनी चुनावी कैंपेन की शुरुआत यहीं से कर देगी। अब एक तरफ भाजपा बाकी सारी पार्टियों से जल्दी और काफ़ी बड़े लेवल पर चुनाव का कैंपेन बिहार में शुरू कर रही है, तो इसका कारण है कि वो चाहती है कि 2019 का जो उनका प्रदर्शन रहा था वो फिर से दोहराया जा सके। 2019 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी की गठबंधन वाली एनडीए का गजब लहर चला था। एनडीए ने एकदम प्रचंड जीत हासिल करते हुए 40 में से उनचालीस सीटें जीत ली थी। अब उस समय भाजपा के साथ नीतीश कुमार थे, रामविलास पासवान थे, तो भाजपा ने 40 में से 17 सीटों पर चुनाव लड़ा और सब की सब सीट वो जीत गई। इसके अलावा लोजपा के हिस्से में 6 सीटें आई थी, लोजपा भी सारी की सारी सीट जीत गई थी। नीतीश कुमार की जेडीयू के हिस्से में 17 सीटें आई थी, लेकिन 17 में से जेडीयू ने 16 सीट को जीता, एक सीट पर जेडीयू चुनाव हार गई थी। अब इस बार तो जेडीयू बीजेपी के साथ नहीं है, तो जेडीयू वाला 17 सीट खाली बचता है। अब ऐसे में बिहार की बीजेपी की जो सहयोगी पार्टियां हैं उनको लग रहा होगा कि उनके हिस्से में ज़्यादा सीट आ जाएगी, लेकिन बीजेपी ने कुछ और ही सोच कर रखा हुआ है। वो जेडीयू के सत्रह सीटों में से पंद्रह सीटों पर खुद चुनाव लड़ना चाहती है, क्योंकि बीजेपी को पता है कि अगर जेडीयू वाली सीट पर लड़कर कोई चुनाव जीत सकता है तो वो भाजपा ही कर सकती है। इसीलिए वो सहयोगी पार्टियों को ज़्यादा सीट देने का रिस्क नहीं उठाना चाहती है, क्योंकि इस बार भाजपा का लक्ष्य है कि वो कम से कम खुद तीस से ज़्यादा सीटें जीते। दूसरी तरफ चिराग पासवान है जो पिछली बार की तरह इस बार भी छः सीट चाहते हैं। छः सीटों के अलावा उनके मांग में एक राज्यसभा सांसद है, दो एमसी एमएलसी भी चिराग पासवान को चाहिए, लेकिन इस बार जो चिराग के पिता रामविलास की जो पार्टी थी वो दो फाड़ हो चुकी है। चिराग के ही चाचा ने छः में से पाँच सांसद अपने साथ लेकर पहले पार्टी पर अधिकार जमाने की कोशिश की, फिर उन्होंने अलग पार्टी बना ली थी। तो अब चिराग अगर पहले की तरह सीट सोच रहे हैं तो इस बार मुश्किल लग रहा है, क्योंकि रामविलास पासवान की जो लोजपा थी उसी का वोट बैंक दो हिस्सों में बट गया है। चिराग पासवान और पशुपति पारस की जो अलग अलग से कोई वोट बैंक है नहीं जो अलग से मिल जाएगा। वहीं दलित और पासवान वोटर हैं जो रामविलास पासवान को के साथ खड़े थे, उनका सपोर्ट करते थे। वहीं लोग चिराग को भी सपोर्ट करते हैं और वहीं में से उसी में से कुछ पशुपति पारस को भी सपोर्ट करेंगे। अब ऐसे में चिराग को उनको पहले के बराबर सीट तो मिलने से रहा, लेकिन उल्टा चिराग पहले से ज़्यादा अपनी मांग को बढ़ा रहे हैं। इसके साथ साथ एक दूसरा रिस्क और भी है कि चिराग और उनके चाचा में गजब का कंपटीशन चलते रहता है, तो फिर चिराग को ज़्यादा सीट मिलता है तो पशुपति पारस भी बिल्कुल नहीं मानेंगे कि चिराग चिराग से थोड़े भी कम सीट उनको मिले, क्योंकि वह तो पाँच सांसद लेकर बैठे हुए हैं। और इन दोनों के अलावा उपेंद्र कुशवाहा है जो नीतीश कुमार से अलग होकर उन पर तमाम इल्ज़ाम लगाकर नई पार्टी बना चुके हैं और बीजेपी के साथ आएंगे, उनको भी सीटें चाहिए। इसके साथ साथ मुकेश सहनी की भी नज़दीकी बीजेपी से बढ़ गई है, उनको भी स्पेशल सुरक्षा मिल रहा है और 2024 चुनाव में उनके भी एनडीए में शामिल होने के पूरे आसार हैं, तो उनको कितनी सीटें मिल पाएंगी इस पर भी बड़ा सवाल है। अगर भाजपा बत्तीस सीटों पर लड़ती है तो मात्र आठ सीटों में चार पार्टियों को कैसे निपटा पाती है, कैसे इनको मैनेज कर पाती है, ये देखना बड़ा दिलचस्प होने वाला है। बाकी आपको क्या लगता है कि इसके हिस्से में कितनी सीटें आएंगी, कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय बता सकते हैं। जनता जंक्शन देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।